अब यहां रामरेखा घाट पर मौझूद लोगों से भी जरा चुनावी बैयार के बारे में समझ लेते हैं सरकारों के समय काम देखा अलगला सरकारों के समय लेकिन जो मतलब अभी 10 साल से जो विकास हुआ है नीतिस के सरकार में हमारे बीजे पिक्षा बहुत ज्यादा हुआ है इसमें कोई संक नहीं है वहीं कि कुछ अस्तर बीच में रुका हुआ है उसको आगे बढ़ाने के लिए ह और दर्शनात मुक्ति गंगा जी जिनके दर्शन भर से मुक्ति की बात की जाती है क्या वोटर्स को भी उनके सतत चले आ रहे मुद्दों से परिशानियों से मुक्ति मिलेगी क्या राजनीती में भी ऐसी गंगा बहेगी कि आने वाले दिनों में वोटर भी ये कहकर खुश हो सके कि इस बार उनके भगीरत प्रयत्नों से वो गंगा बही है कि उनकी दुश्वारियों से उनको निजात मिल गई आई आगे चले बाबा चुनाव में क्या मुद्दे इस बार चुनाव में है कि जो सरकार बने सही जंग से काम करें जनता को ध्यान रखें तो अभी तक जो सरकारे बनी हैं वो जनता का ध्यान रखती आई है ना आई तो है लेकिन कुल मिला के बेरोजगारी ज्यादा है बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है जी तो इस बार चुनाओ का मुख्य बुद्धा क्या है रोजगार बचों के दो साल से न भरती हो रहा है न बचों को रोजगार मिर रहा है पड़कर इधर उधर घुम रहा है सब यह शंक कौन सा रखा हुआ आपने विशेश शंक दिखाई दे रहा है यह बहु रूपी संक है बहुरूपी संक है यह बहुमोखी बहुमुकी जी अच्छा धाहिनावर्ती है यह देहिनावर्ती शंक है जी तो इसमें एक शंक का घोश हो जाए जरा यूबूस टॉप नाइन रोज सुधे साथ बजी और शाम साथ बजी सर्फ टीवी नाइन भारत वर्षपार